नमस्कार राम राम साब तो आज हम पेपर नंबर बारा का सॉलिशन करेंगे सभी लाएं पेपर हाँ सभी यूटूब के साथियों से निवदर रहेगा कि आपके बीच में आज का पेपर नंबर बारा का सॉलिशन लेकर यूटूबर्स हैं तो उनको हमारा यह टॉपिक आज का जो पेपर नंबर बारा है उसमें हमारा टॉपिक है पुस्तकाले विज्ञान के पांथ शूपर जो आप सभी को करवा दिये गया है प्लेलिस्ट में जाकर के आप सभी पांथ हमारे भाग है इस यूनिट के तो उन सभ के दो प्रस्न कंप्लीट हो चुके हैं तो अब आपको 98 क्यूशन की तयारी करनी है आपने सभी वीडियो देखे लाइक किया और बहुत ही अच्छे आपके कमेंट आये इसी तरह से आपके बीच में धेरे धेरे श्री सम्रति क्लासे इंपोर्टेंट टॉपिक्स लेकर के आ आपके बीच में स्री सम्रति क्लासे लेकर गया रही है तो आपने उस्तकले विज्ञान के पांच सूत्र टॉपिक कम्प्लीट पढ़ लिया होगा तो मुझे नहीं लगता है कि आपको अब इसकी सॉलिशन की आउशक्ता भी है अगर आउशक्ता है तो एक बार नजर देख देखते हैं एक से 11 हम पेपर सॉलिशन पहले कर चुके हैं तो आज हमारा पेपर नंबर 12 जिसका हम पहला प्रसना देखे हैं कि भारत के समिदान की कौन सी धारा राष्टरिक गिनथाले की स्थापना से समंदित है हमारा पहला प्रस्न है भारत के सेंधान की कौन सी धारा राष्ट्रि गिनताले की स्थापना से समन्दित है तो हमारे सामने ऑप्शन है 63, 67, 26 और 62 तो हमारा सही आंसर रहेगा 62 62 आपकी धारा है 62 धारा के अंतरगर आपके राश्ट्रिक अंधाले की इस्थापना के गई जिसका अनुझेद अनुझेद आपका है साथ के अंतरगर हम बात करें कि भारत के समिधान की धारा राश्ट्रिक अंधाले की इस्थापना की धारा आपकी 62 किस अनुझेद या जिसे हम कह सकते हैं परिशेश्ट परिशेश्ट साथ के अंतरगर आपसे यहां पर दारा पूछी गई है पूछा जा सकता है कि किस अनुझेद के तहर आपके इसकी स्थापना की गई है हमारा दूसरा क्यूशन है कि नैस्टनल लाइब्रेरी नैस्टनल लाइब्रेरी पर ब्लाइंड एंड फिजिकल हैंडिकर कहां इस्ते थे हमारा दूसरा है नैस्टनल लाइब्रेरी पर ब्ला कि असन्व और डेहरा दो क्या रहेगा अंसर देहरा दो सर्फ रहेगा हमारा देहरा दो इसके इसताफना कब हुएक थी नेक्स्ट कुशन यहां पर बनता है कि नैसनल लाइब्रिरी फॉर ब्लाइंड अंड फिजिकल हैंडिगa कि इस इस्थान पर इस्थे रही है तो आपने बता दिया कि देहरा दूना क्योंकि हमारे सामने विकल्प मौजुद है तो अब आपसे पूछा जाए कि यहां पर इसकी इस्थाबना कब की जई कब से यहां संचालित हो रहा है तो हमारा सही आंसर रहेगा कि 90 79 इसे आप Lehr करते रहें vais the next कि उचेन आता है आपको मिलका कि राश्ट्रिय ग्रंथालर्टर्डद्रश्रिय विज्याण ग्रंथालर के अचाइट नाश्राइट साइंस लाइब रए горош्रिय विज्यां ग्रंथालर आ पहलें है क्रेंघ्रीय के今 अ राश्ट्री विज्ञान ग्रिंथाले कहां कारियर रत है आपके सामने ऑप्षन है राश्ट्र गिंथाले कौलगत्ता में नेस्टेनज नहीं दिल्ली में भारतिय प्रोधुकी की शनस्तान नहीं दिल्ली में आप में से इसका कोई सही आंसवर है आप्शन सी निस्केयर दिल्ली राष्ट्रियों विज्ञान व्रंधाले आपका निस्केयर दिल्ली में इस्तिर है तो आगे हमारा वही प्रस्ण की कब से संचलित है तो आपका सही आंसो रहेगा निस्केयर तो निस्केयर से एक आपको याद आना चाहिए कि यहां से एक नंबर जारी होता है वह है ISSN ISSN आपका निस्केयर से और ISBN यह नंबर कहां से जारी होता है ISSN और ISBN यहां अधिकतर एक्जाम में पूछा जाता है किस संस्तान द्वारा नंबर दिये जाता है तो आपको यहां पे आपके सेलेबस में भी है आर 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 एल एफ राजाराम मोहमराय लाइब्रेरी फाउंडिशन तो इनके द्वारा आपके ISBN नंबर जारी किये जाते हैं ISSN नंबर निस्केयर जारी करता है तो यहां को प्रस्ण भी आपके एक्जाम के पॉइंट आप यू से बहुत ही इंपोटेंट है हमने यहां देखा राश्ट्रिय विज्ञान विरंथाले अगर आपसे यह प्रस्ण पूछा जाए कि राश्ट्रिय मेडिकल लाइब्रेरी हमारा इसी संदर में राश्ट्रिय विज्ञान विरंथाले यह दिल्ली में इस्तित है और इसी जगह पे आपसे एक प्रस्ण और राश्ट्रिय और मेडिकल लाइबरी यह कहां इसते थे आप मैंसे ओप्षन चाहिए आपको यही ले लो कलकत्ता दिल्ली लखनो या देहरा दूँ तो यहां पे हमारे दिल्ली में जो है वह दिल्ली में जिसकी इस्तापना हिंक है 1966 से संचाले थे हम आगे वढ़ते हैं क्यूशन नमबर चार है हमारा कि नेशनल लाइबरेरी ओफ इंडिया और क्रिटिकल स्टड़ी नाम ग्रंद के लेखर यानि कि यहां के एक आपको भुख दे रखी है जिसके राइटर पूछे हैं कि इनके राइटर को आशिए आपसे एक्जाम में एक स्टेटमेंट परिवासा जिश्ट आपकी पांच यूनिट है पांच यूनिट में जहां परिवासा जिन से रिलेटेड व्यक्तित तो है उनका परिचे और उनके नामत पुस्तक उनके लिखित पुस्तक जैसे डॉक्टर अंगानाथन मौदे की 60-65 ग नाम मगंध के लिखक का नाम बताओ हमारा ऑप्सन एब यस केसवन ऐसा रंगानाथन विए अनगानाथन या इन में से कोई नहीं है कि आप मेंसे कोई सए आश्या हाँ इसका वेरी गुद पी इन को ला पी इन को ला पी एक पूला मोदे का पूरा नाम तो हमारा पूरा नाम था पृत्वी नार पॉला पृत्वी नार पॉला इनके बारे में थोड़ा सा अगर परिचे देखें तो यह है पुस्तकाले विज्ञान के जगत में महान विभूती है तो इनका पुस्तकाले विज्ञान के चैति विभूती बड़ा योगधान है तो इनको हम देखें कि इनको फृत्वार पृत्वी नार पूर्ष्कार इनको कि पलंशरी से समानित है। पृतिनात कॉला आप परंश्री आवर्ड से समानित है अगला इनके संबंद में पूछा जाता है डॉक्टर रंगानाथन मौहदे डॉक्टर रंगानाथन मौहदे की की जीवनी के संपादक है आप पे एनकोला मौहदे और अगर इनके बारे में देखें तो नैसनल हेराड पत्रीका नामक पत्रीका के संपादक है हमारा यहाँ पर इनके दिवारा बताया गया कि डॉक्टर रंगानाथन मौहदे की जीवनी के संपादक है तो डॉक्टर रंगानाथन मौहदे की ओटो बायोग्राफी का नाम पूछा जाता है तो बताओ आप में से अगर किसी को पता हो तो नहीं तो आप नोट कर लीजिए A librarian looks back an autobiography of Dr. गानाथन A Librarian A Librarian Looks Book Looks Back एक एन पोटो बाइओग्राफी और डॉक्टर एसार जंगा हमारे सामने इनकी जो यह डॉक्टर रंगानाथन मौदेगी ओटो बाइओग्राफी है एन लाइब्रेरियन लोक्स बैक एन ओटो बाइओग्राफी और डॉक्टर एसार रंगानाथन यह उन्नी सो बाइड़े में प्रकाशित हुई है पी एन पोलं मौदे इसके एडिटर है इनके संपाधक है और यह कब प्रकाशन आती है 90-92 नेक्स्ट आगे हमारा किशन आता है कि कौन से आयोग या समेती द्वारा इंपीरियल लाइब्रेरी क्वेव को डिपोजेटरी लाइब्रेरी यहां पे कॉपीराइट जो लिख रखा है इसे हटागा कि आप डिपोजेटरी लाइब्रेरी कर दीजे में स्प्रेंट है डिपोजेटरी लाइब्रेरी बनाने की इस्तोतिक यह थी निवनम ऐसे इस समेती ने आपकी इंपीरियल लाइब्रेरी को डिपोजेटरी लाइब्रेरी बनाने की इस्तोतिक यह थी तो हमारे सामने ओप्षन है पैने जी आयो रिच्ची समीती इस्थाताम समीती या सैडलर समीती हमारा डी ओप्षन जो है सैडलर समीती यहां आपकी तलकता वीश्च विज़ दाल है कि उत्थान किस से समन देती इसका आपका सही आंसर रहेगा रिच्ची समीती हमारा प्रस्ण था कि इंपेरियल लाइब्रेरी को डिपोजेटरी लाइब्रेरी की बनाने की इस्तोति रिच्ची समीती द्वारा की गई तथा इसका गठा आपका 1926 में गठित होती है और 1928 में रिपोर्ट प्रस्तूत करती है यहाँ पे आपका रिपोर्ट और यह गठा रिच्ची समीती 1927 में गठित होती है और 1928 में अपनी इस समन्द में रिपोर्ट प्रस्तूत करती है कि इंपेरियर लाइबरेरी को डिपोजेटरी लाइबरेरी बनाने की इस्तोति अब मारा नेक्स्ट किशन आता है कि भारतिय राष्ट्री गन्थाले भारतिय राष्ट्री गन्थाले कोलगाता वर्ष में कितने दिन खुला रहता है बहुत ही इजी प्रस्न है और डॉक्टर रंगानाथन मौधे का पहले इस सूत्र की अनुपालना कि सर्वादिक समय तक वर्ष में पुस्तकाले खुला रहे तो हमारा यहाँ पर प्रस्न आता है कि भारतिय राष्ट्री गन्थाले जो कोलगता वर्ष में आपके कितने दिन खुला रहता है तो हमारे सामने 362 और 363 दो विकल्प है और अधिक्तर स्टुडेंट्स इन दोनों में कंफ्यूज कि कहीं पर हम पढ़ते हैं कि 362 है और कहीं पर हम पढ़ते हैं कि 363 दिन एक्जेट सही आंसर क्या है तो आपको बता दे कि एक वर्ष में राष्ट्री गन्थाले हमारा तीन दिन आफ रहता है वह तीन दिन है 26 जनरी 15 अगस्त और दो अब तुमारे हमारा तीन दिन का उकास है तो हमारे सामने एक वर्ष में 365 दिन अर्था कि हमारा 362 दिन इसका सही आंसर रहेगा लेकिन 363 दिन अगर हमारे एक वर्ष में 366 दिन है अर्था हमारा वर्ष अगर लेक वर्ष है तो वहाँ पे उस इस्तती में हमारा 363 सही माना जाएगा तो प्राशना यह आता है या तो कोई भी वर्स दे दिये जाएगा उसके संदर्वें पूछा जाएगा कि इस वर्स हमारा वराष्ट्रिय गिंधाले जब यहां पूछा गया था 363 दिन तो उस ताइम आपका वह वर्स लीप वर्स था तो अगर अभी भी अगर पूछा जाएगा कि हमारा राष्ट्रिय गिंधाले लीप वर्स में कितने दिन खुला रहता है तो 363 दिन और सामान में वर्स में हमारा 362 दिन तो आपका कंफ्यूजन दूर हो गया होगा कि हमें 363 दिन कब करना है और 362 दिन कब करना है और किन किन दिन बंद रहता है 26 जंगरी 15 अगस्त और 2 अकुमर यह तीन डेट आप नोट कर लिजिए और यह तीन डेट में यह भी प्रस्न बन सकता है कि निम्न तिथियों मैंसे राष्ट्री गंथाले किस दिन बंद नहीं रहता है तो हमारा कोई भी एक दिन 12 अगस्त या कोई भी दे दिया जाएगा किसी की तेवहार की डेट दे भी जाएगी और पूछा जाएगा कि निम्न मैंसे कौन सी डेट को हमारा राष्ट्री गंधाले बंद नहीं रहता है तो आप इसे नोट कर लें नेक्स्ट प्रस्ण पर हम आते हैं कि फाइब लॉज और लाइब्रेवी साइंस नाम ग्रंत का पृथम प्रकासा पृथम प्रकासा एक हमारे सामने पूछा जाता है परिकल्पन एक पूछा जाता है हमारे सामने सूत्रपाद यहां मैं पहले वीडियो में आपको बता दिया गया था सामने पृच्छे में कि हाइब लॉज का पृथम प्रकासा कब होता है परिकल्पना कब की जाती है परिकल्पना यहां पे सब्ध लिया जाता है पृतिपाद अ तो हमें बता है कि डॉक्टर रंगानाथन मौदय ने 1921 में ही इनिशिस का सोत्रपात कर लिया था 1928 में प्रतिवादन होता है और 1931 में इसका प्रतम प्रकाशन आता है और दूसरा प्रकाशन 1957 में दुत्य प्रकाशन फाइफ लोग का दूसरा प्रकाशन 1957 पहला प्रकाशन 1931 में प्रकाशित होके 1928 में आपकी परिकल्पना और 1924 में सुत्रपात यह चार प्रस्न यह चारों सन बहुत इंपोर्डेंट रहते हैं अभी आपने देखा होगा NBS के पेपर में तो उनका प्रथम प्रकाशन पूछा था और अगर हम आगे बात करें कि डॉक्टर रंगानातर मौदय में प्रकाशन होड़े के बाल में फाइफ लॉज्स की सरों प्रथम पहली पुस्तर किसको बैठ गी थे अगर हमारा अगला सब्सक्राशन यह बनता है यहां से कि 1931 में प्रकाशित दॉक्टर रंगानातर मौदय की पृथम पुस्तर 1931 में प्रकाशित उस्तकाले विज्यान के पांच सूत्र पुस्तकाले विज्यान के पांच सूत्र नामक पुस्तर सारु पृथम किसे भैंट के पुस्तर जाते हैं तो नहीं नहीं प्रकाशित विज्यान के पांच सूत्र पृथम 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 किसे भैंट की यह प्रस्तर भी आपसे पूछा जा सकता है जित्ना जिस टॉपिक पर हम अधेन कर रहे हैं उसको धेरे धेरे हम अधेन करते हैं तो हम उसके अंदर तक जाते हैं जाते हैं तो नहीं नहीं प्रस्तर हमारे सामने आते हैं बस हमें जरूरत है उन प्रसनों को खोजने तो हमारे सामने निया प्रसना आया कि इस पुस्तर को सारुपर्थन डौक्टर अनथन मौदे ने किसे भेंट की तो सही आंस्वर रहता है रुकमणी रंगानाथन इसका आपका सही आंसर रहेगा रुक्मनी रंगानाथन डॉक्टर रंगानाथन मौ देखें पहली पत्नी का नाम रुक्मनी रंगानाथन तथा दूसरी पत्नी का नाम सार्दा रंगानाथन तो हमारा आगे हम बढ़ते हैं एट नमबर प्राशन है कि कितना सरल, कितना हलका तथा कितना प्रजनल How Simple, How Travel and Yet How Seminar यह डॉक्टर रंगानाथन मौदे ने यह टेपनी किस संदर्ध में की होगी तो यह प्राशन आप सभी को पता है कि आप्षन है आपका वर्गी गर्ण के पर्थम सूत्र से रंगानाथन विज्ञान के पर्थम सूत्र से, साहिक अनुक्रम के पर्थम सिद्धान्त से या वैचारिक धरातल की अभीधार्ण से तो यहाँ पर हमने एक कहानी देखी थी पहले भाग में एडवर्ड उनके गुरू एडवर्ड वी रौस और रंगानाथन मौदे गे जैसे ही एडवर्ड वी रौस मौदे ने पहला सूत्र संपदित किया था उनके सामने प्रिस्तूत किया डॉक्टर रंगानाथन मौधे ने, तब डॉक्टर रंगानाथन मौधे ने यह कहा तो कि कितना हलका, कितना प्रजनक है, तो हमारा सही अंसर रहेगा गन्ठले विज्यान के प्रथम सूतर से, जो भी नए विद्यारथी हैं, यूटूब पर हम तो पहले आप उसे देखें उसके बाद में इस पेपर пर इस आलेशन और देखंगे तो आपको जो आपके बीछ में पुस्तकाले विज्ञान के पांच शुत्र में हमेशा दो फुस्तकाले द्यक्सव affordyttॉ के बीच में इस्तति है कि यहाँ सूत्र या यहाँ गटना हम किस सूत्र में लेंगे इसमें माना जायेगा तो वह द्वन्द आपको वह टॉपिक पढ़ने पर आपके किलिर हो जाएंगे आगे बढ़ते हैं नवा प्रस्ण है कि दो उप सूत्रों के मत्य द्वन्द की इस्तती किसके द्वारा सपील को खतम किया है कि जब भी दो पुस्टकाले द्यक्सवां के बीच में या पुस्टकाले द्यक्स को किसी परकार का निर्णे लेने में उत्पन हो रही समस्या को खतम करने लिए उन्होंने यह पांच सूत्र दिये थे और इन्होंने डॉक्टर अंगानाथन मौदे ने पुछा जाएगा कि डॉक्तर अंगानाथन मौदे ने पुस्टकाले विज्यां के पांच सूत्रों में हाई कोर्ट की संग्या किस संग्या से नवाजा है हाई कोर्ट से और एक हमारे सामने आता है सब आच्रन सम्हीता हमारे सामने है आच्रन सम्हीता यह उसकाले उग्यान के पांच सूत्रों है जिनके संदर में यहाग अथन कितन मौदे ने किया है पहला आपके सामने रहेगा डोक्ट रंकाणातन मलद है दूसरा आपषिंगा आपके सामने कयम सहिवरलमञण ओर थीसे रआप्स रहेगा मेलवाजी और ले लिध्प जिए अर चौथा ऑपसे डे दिया जाएगा और आच्रन सम्हेटा कि कि a सिवरामन महाद है और हाइकोर्णी संग्या डॉक्टर रंगानाथन महाद है इन चीजों का आप द्यान रखें इन दोनों प्रस्नों का अगला प्रस्न है हमारा सारजनी गृंथाले द्वारा द्रश्टी हिंदों के लिए प्रचार सेवाओं को किस सूत्र द्वारा उचित ठ प्रतेक पाठक को उसकी पुस्तक मिले तो हमारा यहां पे मुख्य जो सूत्र जहां पर रहता वाए तो उसका हमाया आंस्वर देखें ऑप्सन में हमारा यहां पे क्या है कि पुस्तकाले विज्यान के चतुर सूत्र द्वारा पुस्तकाले विज्यान के प्रथम सूत्र द् या गृंधाले विज्ञान के सभी सूत्र द्वारा तो यहाँ पे आपका सही आंश्व रहेगा गृंधाले विज्ञान के सभी सूत्र द्वारा क्योंकि हमसे पूछा है कि सारुजनी गुंधाले द्वारा द्रिश्टी हिनों के लिए प्रचार सेवा को किस सूत्र द्वारा उच्चित ठेराया जाता है तो हमारा मुख्यत है यहाँ पे दूसरा सूत्र जो हमने आदनी सूचना तकनीक में पुष्तकले विज्यान के पांच सूत्र अलग से आपको एक टॉपिक पूरा वीडियो आदे हंदे का सेशन आपने लिया था जिसमें वर्तमान में सूचना तकनीक में हमने देखा था कि कायता से द्रश्टिहीन विकलांग या दिव्यांगों को भी आज की सूचना तक्नीक में उन्हें भी सूचना को पूरा जानने को प्लब्द होती है वो भी उससे वन्चित नहीं है तो वह दूसरा सूत्र नेट्वर्प की से समझनी था तो यहां पे हमारा अगर ऑप्सन में दित्य सूत्र ऑप्सन होता ग्रिंथाले विज्यान का दूसरा सूत्र तो हम उसको सही आंसर करते लेकिन यहां पे हमारे सामने दूसरा सूत्र विकल्प में नहीं है तो हमें ग्रिंथाले विज्यान के सभी पांचों सूत्र को ही इसमें माना जायेगा आगे हम देखें कि ग्रंथाले विज्ञान के पाच सूत्रों में से ग्रंथाले अदिनियम की आउसक्ता पर बल दिया है आप्शन है पहला सूत्र, दूसरा सूत्र, तीसरा सूत्र या चौथा सूत्र तो यहां पे हमसे पूछा गया है ग्रन्थाले अधिनियम की आउसक था तो हमें पता है कि दूसरे सुत्र में हम देखा था सरकार के दाइत्व, प्रादिगरण के दाइत्व, कर्मचारी के दाइत्व और पाठक के दाइत्व तो यहाँ पे सभी के दाइत्वों से समंदित था और अधेनियम सरकार के द्वारा अधेनियम प्यार करना वित का प्रावदान करना इत्याधी कारे हमने देखे थे तो हमारा सही आंस्व रहेगा दूसरा सूत्र अगर हमारा next question है कि प्रतेक ग्रंथ को उसका पाठक मिले ग्र प्रतेक ग्रंथ को उसका पाठक मिले तो हमारे सामने option है पहला सूत्र दूसरा सूत्र पांचवा सूत्र इन मैं से कोई नहीं तो हमारा यहाँ पे सही आंसर क्या रहेगा इन मैं से कोई नहीं क्योंकि यह पुस्तकाले विज्ञान का तीसरा सूत्र है हमारा आगे next question आता है तेरा नंबर कि ग्रंथाले विज्ञान के किस सूत्र में विज्ञान के सिचु विकास एवं वैस्क विकास अर्थार चाइल्ड ग्रोथ और अडल्ड ग्रोथ की चर्चा की गई है किस सूत्र में हमने की थी चर्चा पंचम सूत्र में very good तो सही answer रहेगा हमारे यहाँ पे पंचम सूत्र आगे आप दा नेक्स्ट केशन पे कि ग्रंथाले विज्ञान के पंचम सूत्र के अनुसार ग्रंथाले वर्धन सील है अर्था लाइब्रेडी इज ग्रोविंग और गेनाइजेशन या और गेनेजम क्या रहेगा सही answer और गेनेजम सही आंसर हमारा रहेगा अभी और गेनेजम आगे हम नेक्स्ट देखें कि ग्रंथाले में ग्रंथों के प्रत्याहरण की आउसकता ग्रंथाले विज्ञान के पांच सूत्रों में से किस सूत्र में की गई है अर्था कि ग्रंथाले विज्ञान में के पांच सूत्रों में कि ग्रंथों के प्रत्याह प्रतेख उस्तक को उसका पाठख मिलें ग्रिंथाले में उपलब्द ग्रंथ पाठकों की द्रश्टी में लाए जाने का अधिकार देता है जाने के लिए कौन सा सूत्र कहता है तीसरा सूत्र जो हमारा तीसरा सूत्र है पुस्तकाले विज्ञान का वहां कहता है क्योंकि जो तीसरा सूत्र है प्रतेख पाठख को उसकी प्रतेख पुस्तक को उसका पाठख मिले तो यहां पर क्योंकि जो पुस्तक है वह ना तो लेख पुस्तक के पास में चलतर जा सकती है, तो उसके लिए हमें पुस्तक Dosagrog को लाने की लिए उसके संदर में यहां पुछा गया है, अब हरा कर娘ams को पाठख की दृष्टी में में लाने की लिए जैसे open access system मुक्तद्वार प्रणाली जिससे पाठक सीधे पुस्तक के पास में पहुंचेगा तो हमारा यहाँ पे सही आंसर रहेगा तिरत्य सूत्र अगला हम देखें आगे कि प्रतेक पाठक को उसका ग्रंथ मिले एवरी रीडर इस वो ग्रंथाले विज्ञान का कौन सा सूत्र है बहुत ही सिंपल सा प्रस्न है दूसरा सूत्र अभी हमने सर्चा की है open access system की तो हमारा लक्ष्ट प्रस्न आ गया कि ग्रंथाले में मुक्तद्वार प्रणाली ग्रंथाले विज्ञान की इस सूत्र की पादना करती है option है हमारे सामने प्रफम सूत्र दुरत्य सूत्र तीसरा सूत्र या पंचम सूत्र अर्था की प्रतेक कुस्तक को पाठक मिले जिसके लिए हमने मुक्तद्वार प्रणाली system को हमने सही माना है तो हमारा प्रतेक पुस्तक पाठक पहुँच जाई हमें next प्रस्ण पर आता है कि कौन सा ग्रंथाले विज्ञान का तीसरा सूत्र है तो हम अभी उसी पर सर्षा कर रहे हैं पिसले तीन प्रस्ण से कि प्रते ग्रंथ को उसका पाठग में लिए नमबर 20 ग्रिन्थाले विज्ञान का कौन सा सुत्र इस बात का प्रगधान करता है कि ग्रिन्थाले सेवा चलाना राज्य का दाइत्व है हमारा उसकाले विज्ञान का जो दुद्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द् प्रादिगार के दाइत्वा करमचारी के दाइत्वा और पाठक के दाइत्वा इन सभी के दाइत्वा से परिचित करवाता है जब भी पूछा जाए कि सरकार के दाइत्वा प्रादिगरण के दाइत्वा पाठक के दाइत्वा इस सूत्र से संबंदित रहेंगे तो हमारा सही आंसर रहेगा दुत्य सूत्र max प्रस्ण है कि निमन लिखित सूत्रों में से किस सूत्र के पहर सीडी रॉम का प्रयोक सबसे जादा किस सूत्र से समन्दित है तो आधुनिक तक्नीक में हमने बात की थी कि आधुनिक सूचना तक्नीक में उसकाले विज्यान का पहात्वा सूत्र हमारा इनसे रहेगा तो यहाँ पे हमारा सही अंसर है वापंचन सूत्र नेक्ष्ट प्रसन है हमारा ग्रंथाले विज्यान के दूसरे सूत्र का उपसिद्धान कौन सा है अर्थार दूसरा हमारा सूत्र है प्रतेग पाठ़क को उसकी पुस्तक मिले तो यहाँ पे हमारा है कि निसोल का ग्रंथ सेवा ग्रंथ सब के लिए है सब इस्थान पर प्रतेक सब्द से और उसकी सब्द से क्या विप्राय है तो यहां पर हमारा एक ही मुआ पे प्रतेक से तात्परे हमारे यहां था कि अमेर गरेव या किसी भी प्रकार का भेद्भाव नहीं है तो हमारा दूसरा सूत्र का उप्सूत्र जो है ग्रंथ सबके लिए हैं यहां हमारा सही आंसर रहेगा आगे हम देखें कि डॉक्टर रंगानाथन द्वारा लिखित ग्रंथाले विज्यान की पृत्थम ग्रंथ का नाम बताईए तो आप जिस टॉपिक को लेकर के अभी सूत्र यहीं की पहली क्रती थी 1931 में तो हमां अगर ऑप्शन पर ध्यान देया तो हमारा उसकले विज्यान के पांच सूत्र कि 1931 में दूसरा ऑप्शन में हमाया दे रखा है पोलेक ग्यमना प्रोलेक अन्ना और लाइब्रेरी साइन्स और लाइब्रेरी साइन्स 1937 तेसरा ऑप्शन दे रखा है लाइब्रेरी मैनुवल लाइब्रेरी मैनुवल जहां आपकी 1931 में तथा चौथा ऑप्शन है आपके सामने है कॉलंग क्लासिविकेशन तो यहां आपके आती है 1937 पुस्तकाले विज्ञान की पांच सुत्र उन्नी सो इकतीश में प्रकाशित होती है यह इनकी पहली क्रती है पॉलेग जबना और लाइब्रेरी साइन्स आपकी 1937 में लाइब्रेरी मैनुवल इनकी हमें संद्र याद होना चाहिए और निम्न में से कौन सी पुस्तक रंगानाथन मौद्य की है तो हमें 15 से 20 पुस्तक रंगानाथन मौद्य की है उनका अलग से चार्ट तैयार कर लेना चाहिए आगे हम बढ़े हैं कि रंगानाथन ने ग्रंथाले विज्ञान के पांच सूत्रों का प्रतिपादन कब गिया तो हमने अभी सूत्रपाद देखा था 1924 में प्रतिपादन हमारा 1928 में और प्रकाशन हमारा 31 में तो हमारा सही आंसो रहेगा 1931 में नेक्स्ट प्रस्न है ग्रंथा रंगानाथन क्रत फाइफ लॉज ऑफ लाइब्रेरी साइंस नामग्रंथ का दूसरा संस्क्रण किस वर्ष प्रकाशन नाया तो पहला 1931 और दूसरा हमारा 1927 में डॉक्टर रंगनातन क्या थाइव लॉज और लाइबरी स्इटस के पर्थं संस्प्रंण की प्रस्तावना हमारे सामने दो प्रस्थ है अजित एग है हमारा वुच्छ हाता है प्रस्तावना किनके द्वारा लखी वही और दूसरा प्रस्थ आता है इन दोनों में अक्सर सभी इस्टुडेंट्स रहते हैं तो हमारा प्रिस्तावना में रहेगा पी एस सिवास्वामी सिवास्वामी अईयर और हमारा भूमी का मैं डबनो सिवी सेज यहां पे हम सिंपल तरीके से याद रख सकते कि यहां पे भूमी का मैं और हैं तो प commendah से श्टाव थे त Jeżelinellitt यहाद गर्ने का तरीका है बाकि आप पुर्स्तावने को सीबें देखें कि बिएस सिवास्वामी और भूमी का WCB सेर्ज जिस तरीके से भी हमें याद रहे याद रहना चाहिए और एक्जाम में हमारा सई होना चाहिए मैं अद्दे से हमारा वो है एक्जाम को क्रेक करने कि एक्जाम में हमें कैसे भी करके याद रहे तो नेक्ष्ट प्रेस्ट नभी यही है हमारा कि भूमी का किसके द्वारा लिखी गई तो आपको सही आंसर मिल गया होगा WCB यह प्रस्ट करवाने का तात्परी यह है कि प्रतेग टॉपिक पर हमारी कमांड तयार हो जाए पहले हमने उस टॉपिक का पूरा सॉलिशन आपके बीच में लेकर गया है और अब आपका वही सॉलिशन के बाद में उसी टॉपिक से रिलेटेड पचास प्रस्ट अर्थार की दो नुम्बर हमारे कम्प्लीट हो जाए और हमें आगे जो तयारी है वह हमें 98 अंग की इकरणी पड़े 98 प्रस्टों की तो आगे हम देखें अगला हमारा प्रस्ट है कि ग्रंथाले विज्ञान का कौन सा सूत्र ग्रंथाले में प्रचार सेवाओं की गठन से समन्दित है हमें अच्छे तरह ध्यान है कि प्ष्टक अले विज्ञान का तीसरा सूत्र प्रतेग पुस्तर को उसका पाठख मिले तो उसके लिए पुस्तक तो प्रतेग पाठख तक जाएगी नहीं तो उसके लिए हमें किसकी आउशकता रहेगी प्रचार प्रचार और जन्संपर की विस्तार सेवा थी तो यहां पे हमारा तीसरा सूत्र रहेगा आगी हमारे सामने अगले प्रस्थ में आया है कि लोग तंत्री करन लोग तंत्री करन वह सार्वत्री करन सार्वत्री करन यहां किस सूत्र से समन्दित हैं आपके सामने ऑप्षन है पहला सूत्र दूसरा सूत्र तीसरा सूत्र या चौथा सूत्र हमने लोग तंत्री करन और सार्वत्री करन को दोनों को ही समझा था कि प्रतेग पाठक को उसकी पुस्तक मिले तो वहां पे प्रतेग और उसकी सब से हमने लिया था कि लोग तंत्र करन में यहने कि पुस्तक प्रतेग पाठक को उसकी पुस्तक मिले अर्थार कि प्रतेग ज सबी को जो उसको आव सकता है ग्रंती वह उसको मिले तो किसी परकार का भेदबाव नहीं करता अर्थार की लोग खंत्री करण और सारोत्री करण किस से समझ देते हैं हमारा उस्तकाले विज्यान का दूसरा सूत्र से पुस्तकाले विज्यान का दूसरा सूत्र उस पर बल देता है आगे हम अगर देखें कि पुस्तकाले विज्यान के कौन सा सूत्र डिजिटल क्रंथाले की आवशक्ता को महत्वकूंट बल देते हैं तो डिजिटल पुस्तकाले अर्थार्थ समय की वचत और आधुनिक तक्नि डर्चुठू पर गरंतले विज्ञान का तीसरा सूत्र किस पर बल देता है गरंतों पर चरी वर्ग पर गरंतले सेवाँ पर या पाльट वों पर तो हमारा तीसरा सूत्र गरंतले सेवाँ पर बल देता है next question में हम आते हैं ग्रिंथाले विज्यान के तीसरे सूत्र की पूर्ती निम्न मैंसे किसके द्वारा प्रभावी डंग से की गई है संदर्व सेवा सोची करण मुक्त द्वार प्रणाली या वरगी करण हमें इसका सही अंसर नहीं बता अगर हमें सही नहीं बता अगर आपको आपने मानगों की पड़ भी नहीं रखा और आपको यह प्रस्न नहीं आ तो आप option से उस प्रस्न को कर सकते हैं कि वरगी करण और सूची करण हम किसलिए करेंगे कि पाठक को सही समय पर उसकी पुस्तक मिल जाए या प्रते एक पुस्तक को उसका पाठक मिल जाए उसके लिए हम वरगी करण और सूची करण करेंगे यहनि कि समय की वचत तो सौथे सूत्र से समन्दित है संदर्व सेवाब भी हमारा मुख्य रूप से चतुर्थ सूत्र में है तो यहाँ पे मुक्तद्वार प्रणा ली जो हमारा तीसरे सूत्र से रिलेटेड रहेगी तो यहाँ पे आपका सही आंसर रहेगा तीसरा सूत्र अब हम आगे देखें कि परिशुद और गृत्गामी ग्रुन्थाले सेवाए पुर्ष्टकाले विज्यान के किस सूत्र से संबंदित है तो हमारा परिशुद और गृत्गामी अर्थार की समय की बचत हो तो हमारे यहाँ चोथे सूत्र से संबंदित रहेगा चोथा सूत्र ग्रुन्थाले भवन का इस्थान निर्दारां खाईप लॉज ऑन लाइबरुरी सकी किस सूत्र का निहीत है, तो हमें पता है सामय का हमारा पहला सूत्र है तो सही आंसर रहेगा हमारा पर्थन शूत्र है ग्रुन्थाले विज्यान का कौन सा सूत्र? इस बात से समंदित है कि सूचना गतिसील, अविरल और अनन्थ है, हमने आदुनिक सूचना तक्नीक का जो आपके सामने अंतिम टॉपिक लेकर के आये थे इस यूनिट का, तो उसमें कुछ यूटूब पर हमारे कमेंड्स थे, कि सर यह हमारे पाठिकरों है या नहीं है, तो आप इन पचास प्रस् अब तक देख चुके हैं, तो आपके लिए पूरा यह जो टॉपिक है, आदुनिक, सूचना तक्नीक, टॉपिक ही आपके लिए most important है, क्योंकि वर्तमान में जितने भी प्रस्न बन रहे, उससे समंदित बन रहे, अर्थार कि अगर हम देखें, एक रस्न आता है हमारे सामने प्रिलेग, आपको उन वीडियो में सभी में आपको यही बताया गया है, कि डॉक्टर रंगानाथन मौदे ने उस्तक के इस्थान पर प्रिलेग सब्द को उप्योग में आया था, इस्तान पर प्रियोग लिया गया था, आगे हम बढ़े हैं, तो निम्न लिकित मैं से कौन सा ग्रंथाले विज्यान के सतुर्च सूत्र का नीद्दार नहीं है, अर्था अर्थ की सौथे सूत्र से समंदित नहीं है, तो हमारे सामने आप्शन है कि वर्गीकरत ज़रस्थापन, स्टैक रोंगाइड, आदान प्रि सेवाएं, तो हमारा चौथा जो आप्शन है, ग्रंथाले, ग्रामिट ग्रंथाले सेवाएं, यहां हमारा चौथे सूत्र से समंदित नहीं है, क्योंकि चौथा सूत्रा में गयता है कि प्रतेक पाठक का समय बचाईए, तो यहां पे वर्गीकरत, इस्टैक रोंगाइड औ और आदान प्रदान प्रणाली, यह हमें समय बचाने में महात्कौन भूमिका को अदा कर रहे हैं, तो यहां पे यह रहाएगा, आगे हम बात करें कि अपूपा विधी के अनुसार, प्रलेखों का वयस्तापन, ग्रंथाले विज्ञान की किस सूत्र का निहितार्थ है, प्रणाली है, अपूपा, पैनुम्रल, पैनुम्रल, अलाइग, पैनुम्रल, उम्रल, और पैनुम्रल, और अलाइग, यहां किस तरह से रहती है, कि किताबों का वयस्तापन किस प्रकार से हो, तो यहां हमें रॉक्टर रंगानातर मौदे अपूपा पदत्ती दी थी, कि यहां पे जो सबसे बीच में, जो सबसे मुख्य किताब है, उसे रखा जाए, और सदूस्से कम में इसे रखा जाए, कि यहां से दूसरे नमबर पे, और अंत से दूसरे नमबर पे, और सबसे जो कम है, उसे यहां पे रखा जाए, तीसरे नमबर, अंत इधर से पहले इस्तान पर, और अंत से पहले इस्तान पर, इस तरह से, जैसे कि हमारा आता है, कि एज्योकेशन, टी है, तो यहां पे सिक् यहां पे हमारा जो T है T के बाद में हमारा U और V V आपका हो गया है स्ट्री से और V हो गया आपका जियोग्राफी से और यहां पे आपका U हो गया जियोग्राफी से तो इधर हम देखें तो यहां पे हमारा हो गया साइकोलोजी और यहां पे हम देखें तो हमारा हो गया फिलोसॉप फिलोसॉप तो यहां हमारा एज्योगेशन से समन्दित होगे अटी एज्योगेशन से समन्दित है उनमें बहुत्पूर्ण जो है उनकी पीच में आपने रखा कि यहां पे जोग्राफी हमारा है तो उसको अधिक्तर स्टुडेंट्स और साइकोलोजी जो शिक्षम अधिक्तर से समन्दित है उनकी आफशक्ता में अधिक गंगानात्र नहों देख होगी पाठक की मांग के उसा और फिलोसॉपी को नहीं यहां पे रखा जिस तरह से मैन क्लास है हमारी वहाँ अपू को प्रणा लिक है अपॉर्डिंग ही हमें समन्दित है तो हमें यह समझन है कि यह अलाइम जो है वह सबसे कम उपयोगी पुस्तकों के लिए पैनम्रल उससे अधिक उपयोगी और अम्रल सबसे अधिक महात्पूर्ण जो हमारी पुस्तक है उसको हमें रखने की विदी बताता है आगे हम नेक्श्ट प्रस्न पर बढ़ें तो हमारा सामने आता है कि अनुकर्मनी करण और सार करण अनुकर्मनी करण और सार करण किस सूत्र से समंदित है अनुकर्मनी करण और सार करण हमारा चौथे सूत्र से समंदित रहेगा समय की बचाव में आगे नेक्श्ट प्रस्न है हमारा ग्रंधाले विज्ञान का कौन सा सूत्र